दोस्तों और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। UPPCS 2023, बहुत सारे लोग ऐसे भी आपने देखे होंगे जो लोग लगातार पीसीएस की परीक्षा को क्रैक करते रहते हैं साल दर साल, और कई सारे लोग बस नाम लेते रह जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ताउम्र तैयारी करते हैं, कभी उनका प्री भी क्रैक नहीं होता है, और कई लोग ऐसे भी होते हैं जो कि टॉपर लिस्ट से हटने का नाम नहीं लेते हैं। आखिर इनमें बेसिक डिफरेंस क्या होता है? देखिए फ्रेंड्स, कहा गया ना कि ये दुनिया एक नकल है, जो ओरिजिनल कॉपी है, जो वास्तविक प्रतिलिपि है, वो आपके माइंड में बनती है। अगर आपने अपने मस्तिष्क में एक ठीक ठीक डायग्राम बना लिया तो फिर आपको उसे धरातल पर उतारने से कोई रोक भी नहीं सकता है। UPPCS 2023 के बारे में बिल्कुल सही समय पर मैं आपके सामने वीडियो लेकर आया हूं। अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो यही सबसे मुफीद समय है। अभी कुल मिला के लगभग सात महीने आपके पास हैं और सात महीने बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अब से ही अगर आप तैयारी करेंगे तभी आप करंट अफेयर और स्टेटिक की प्रॉपर तैयारी कर पाएंगे। तो UPPCS 2023 के बारे में कुछ जानकारियां मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही अहम है। और इसमें यह बात भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा विषय चुनना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट है subject selection. तो मैं आपको सारे विषयों का नाम बताऊंगा और आज आपको फाइनल करना होगा कि कौन सा विषय लेने वाले हैं आप, क्योंकि अगर विषय आज आपने क्लियर कर लिया तो समझ लीजिए कि आपने एक चौथाई मैदान तो फतह कर लिया। तो सबसे पहले ये कि notification इसका कब तक आएगा, ठीक है। देखो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि UPPCS का जो notification होता है ये मार्च या फिर अप्रैल के महीने में आता है और इसी महीने में इसके लिए आवेदन भी लिए जाते हैं। मार्च अप्रैल 2023 में notification आएगा और इसी महीने में आवेदन लिए जाएंगे, ठीक है। प्री की परीक्षा कब होगी, प्री का जो एग्ज़ाम होता है ये कब होगा? तो देखो, जो प्री की परीक्षा होती है वो अक्सर यूपीएससी के जस्ट एक दो सप्ताह के बाद होती है। UPSC 2023 प्री की जो परीक्षा है ये इस साल 2023 में 28 मई को होने वाली है, ठीक है। तो इसलिए UPPCS प्री की जो परीक्षा है यह निश्चित रूप से जून महीने में करवा ली जाएगी, जून 2023 में। तो जब वीडियो आप देख रहे हैं तो अक्टूबर ख़त्म होने जा रहा है, आपके पास दो महीने बच रहे हैं 2022 में, पाँच महीने बच रहे हैं 2023 में, कुल मिला के सात महीने का समय है जो कि बहुत ही अहम समय है अगर आप प्री को और मेंस को क्रैक करना चाहते हैं तो। इसलिए ये वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ, आपके लिए बना रहा हूँ, ताकि आप समझ पाएँ कि समय से आपको जानकारी मिल सके। दूसरी बात ये कि मेंस की परीक्षा कब होगी, ठीक है, क्योंकि मेंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो मेंस के बगैर तो कुछ होना नहीं है, इंपॉर्टेंट तो है ही है। देखो मेंस भी यूपीएससी को फॉलो करता है, ठीक है। यूपीएससी 2023 में जो मेंस की परीक्षा होनी है यह सितंबर में शुरू हो रही है। इसकी डेट आ चुकी है 15 सितंबर से यूपीएससी मेंस की परीक्षा आयोजित करेगा। तो आप मान सकते हैं कि जो UPPCS 2023 के लिए मेंस की परीक्षा होगी वो अक्टूबर या नवंबर में डेफिनेटली करवा ली जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास मतलब एक साल का समय है और एक साल का समय ये पर्याप्त है, एनफ है। अगर आप इस परीक्षा को वास्तव में क्रैक करना चाहते हैं तो कोई माई का लाल आपको यहाँ पर रोक नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान से समझ लेनी है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आपको कुछ अहम बातें मैं आपको और भी बताना चाहूँगा। सबसे पहले ये तो ये कि फ़ीस कितनी लगती है। तो फ़ीस जो प्री की होती है फ्रेंड्स ये बहुत नॉमिनल होती है, मात्र एक सौ पच्चीस रुपये आपको फ़ीस के तौर पर देना होगा। 2023 में यूपी पीसीएस में कितनी सीटें आने वाली हैं, नंबर ऑफ सीट्स कितनी होंगी, तो मान के चलिए कि इस साल भी जो सीटें होंगी वो 300 से 400 के बीच में रहेंगी और सीटें इंक्रीज भी हो सकती हैं, मतलब 400 से अधिक भी हो सकती हैं, लेकिन कम से कम 300 से 400 के बीच में सीटें रहेंगी। जो उम्र की गणना होती है ये कब से की जाती है? देखो फ्रेंड्स, जो उम्र की गणना होती है, अगर ये 2023 की वैकेंसी है तो 1 जुलाई 2023 को आपकी उम्र की गणना होगी। आपकी उम्र 21 साल से लेकर 40 साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अगर आप एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं तब 5 साल का आपको रिलैक्सेशन मिलता है। तो मतलब आपकी उम्र तब होनी चाहिए 21 से लेकर 45 साल के बीच में, ठीक है। यानी कि अगर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो उन्नीस सौ सतहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सेवन है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो उम्र कैलकुलेट आप लोग कर लीजिएगा। अगर आप आते हैं तो यहाँ पर सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। अच्छा, अब बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन के बारे में कि क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए। सामान्यतः जो बहुत ही स्पेशल पोस्ट होती हैं, जैसे कि आ, सबसे पहले तो जब आप यूपीपीसीएस की बात करते हैं तो आपके दिमाग में आता है एसडीएम या फिर डीवाईएसपी की जो पोस्ट होती है, जिसको आप लोग सीओ भी कहते हैं। तो इसके लिए आपके पास मात्र स्नातक अगर आप हैं, किसी भी विधा से हों, ठीक है, बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, बीटेक हो, स्नातक अगर आप हैं तो आप एलिजिबल हैं, समझ गए आप। कुछ पद के लिए स्पेशल अर्हता भी मांगी जाती है, जैसे कि जो बीएसए की पोस्ट होती है इसमें आपसे पीजी मांगा जाता है, और एक होता है वरिष्ठ प्रवक्ता डाइट के लिए, उसमें बीएड और पीजी मांगा जाता है। तो इसी प्रकार से एग्रीकल्चर से संबंधित विषय होते हैं, श्रम प्रवर्तन अधिकारी का जो पद होता है उसके लिए तो मैं आपको जो notification है शेयर कर दूंगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सामान्यतः अगर आप स्नातक हैं तब आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। डीवाईएसपी बनना चाहते हैं तो कुछ क्राइटेरिया है फिजिकल, जैसे कि अगर आप जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी जो ऊंचाई है वो 165 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, और सीना जो है सामान्यतः चौरासी, फुलाने पर नवासी तक जाना चाहिए। अगर आप एस सी कैटेगरी से आते हैं तब आपकी जो लंबाई है वो 160 सेंटीमीटर कम से कम होनी चाहिए। वहीं पर फीमेल कैंडिडेट के लिए जो ऊंचाई है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर कम से कम, और एस टी के लिए यह कितनी हो जाती है, एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग प्री और मेंस एग्जाम के बारे में, यानी कि सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होता है। सबसे पहले तो आपकी प्री की परीक्षा होगी, प्री की परीक्षा होगी, फिर मेंस, जो लोग प्री में क्वालिफाई करेंगे उनका मेंस होगा, मेंस के बाद आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है। प्री की परीक्षा में दो पेपर आपको देने होते हैं। पहला पेपर जो होगा वो जीएस का पहला पेपर होगा, दूसरा पेपर जीएस का सेकंड पेपर होता है। सेकंड पेपर को अक्सर लोग सी सेट के नाम से जानते हैं। दोनों ही पेपर जो होते हैं 200-200 अंकों के रहेंगे और जो प्रश्नों की संख्या होगी वो पहले पेपर में 150 रहती है, दूसरे में 100 रहती है। दूसरा पेपर केवल क्वालिफाइंग होता है नेचर में, यानी कि इसमें कम से कम 33% अंक आपको लेकर आने ही हैं, तभी आपके जो, आपका जो पहला पेपर है ये इवैल्यूएट किया जाएगा। तो सामान्यतः 150 में से अगर आप 90 प्रश्नों को 90 एमसीक्यू सही मार देते हैं तो आप मेंस के लिए क्वालिफाई माने जाते हैं। बात करते हैं मेंस परीक्षा के बारे में, तो मेंस में कुल मिला के आपको 8 पेपर यहाँ पर देने होंगे, ठीक है। और इसके लिए कुल पूर्णांक कितना होता है, 1500। तो 8 पेपर कौन-कौन से होते हैं? जो पहला पेपर होगा वो होता है सामान्य हिंदी का, ठीक है, जनरल हिंदी का पेपर होगा और इसके लिए 150 अंक। दूसरा पेपर कौन सा होता है, एसे का होता है, निबंध का होता है, 3 निबंध आपको लिखने पड़ते हैं, तो एसे के लिए भी 150 अंक। इसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, ये 4 पेपर जो होते हैं ये जीएस के होते हैं, ठीक है। तो जीएस के 4 पेपर होंगे, GS first, GS second, GS third और जीएस फोर्थ। इसके लिए जो पूर्णांक होता है वो 200-200 अंकों का रहेगा, समझ गए आप। दो पेपर कोई भी एक विषय जो कि आगे मैं आपको दिखाने वाला हूं, और आज सेलेक्ट कर लेना कि कौन सा विषय लेने वाले हो आप, और जब आप सिलेक्शन कर लेना तो बताना जरूर, ठीक है। syllabus मैं आपको दे दूंगा, syllabus भी आप चेक कर सकते हो। तो इसके बाद दो जो भी ऑप्शनल मैं लिखूंगा यहाँ पर, जो भी विषय आप लोगे वो ऑप्शनल होगा। तो ऑप्शनल के दो पेपर होते हैं, ऑप्शनल फर्स्ट और ऑप्शनल सेकंड, ठीक है। तो ये भी 200-200 अंकों के रहेंगे। अब आप पूरा जोड़ेंगे तो 1500 अंकों का आपकी मुख्य परीक्षा होगी। इंटरव्यू अब मात्र 100 अंकों का होता है, इसलिए जो आपकी फाइनल मेरिट बनती है वो कितने अंकों पर बनती है? फाइनल मेरिट में आपके जो है मेंस और इंटरव्यू के अंक जोड़े जाते हैं। मेंस में 1500 और इंटरव्यू के 100 अंक, यानी कि 1600 अंकों पर आपकी जो फाइनल मेरिट है वो तैयार की जाती है। इसमें अगर आप 900 अंक भी प्राप्त कर लिए तो आपका सिलेक्शन तय है, कोई रोक नहीं सकता। इसके नीचे भी कई बार सिलेक्शन हुआ है, ऐसा देखा गया है। तो ये सारी बातें मैंने आपको बताई। अब मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल में syllabus, कि आपका syllabus क्या है।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए जो आपका, जो आपकी जो प्री परीक्षा होगी, यानी कि जिसको आप लोग क्या कहते हैं, आप लोग कहेंगे इसको जो प्री की, प्री का जो पहला पेपर होता है, यानी कि प्री का जीएस फर्स्ट पेपर, इसका syllabus क्या है। तो दो घंटे का समय आपको मिलता है और कुल अंक होते हैं दो सौ। इसमें क्या क्या syllabus रहेगा ये तो आप कई बार देख चुके हैं, फिर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें syllabus क्या क्या रहता है। ठीक है, वही करंट अफेयर है, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारत और विश्व का भूगोल, भारतीय राजनीति और शासन, आर्थिक और सामाजिक विकास। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो पर्यावरण और सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की, मतलब ये साठ में syllabus है, ये यहाँ पर थोड़ा सा इसको डिटेल में दिया गया है, तो डिटेल वाला आप लोग पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर पढ़ने मतलब बताने योग्य कुछ नहीं है, बस आप ये समझिए कि ये syllabus कई बार मैं डिस्कस कर चुका हूँ, तो ये चीज़ें आपको पढ़नी है जीएस के पहले पेपर के लिए। इसके बाद बात करते हैं कि सी सेट का syllabus क्या है। तो सी सेट में कम से कम तैंतीस प्रतिशत अंक आपको लेकर आने होते हैं और सी सेट में आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉम्प्रिहेंशन, इसके अलावा अंतर्व्यक्तिक क्षमता जिसमें संप्रेषण कौशल भी समाहित होगा, तार्किक और विश्लेषणात्मक योग्यता, निर्णयन क्षमता, सामान्य बौद्धिक योग्यता, और हाई स्कूल लेवल तक की मैथ भी आती है, अंग्रेजी भी आती है, हिंदी भी आती है। कुल मिला के यहाँ पर जो भी चीज़ें दी गई हैं उसमें से आपको मात्र कुल मिला के छाछठ नंबर का प्रश्न जो है वो सही करना है। ये syllabus जो लोग मैथ बैकग्राउंड के हैं, जो लोग साइंस बैकग्राउंड के हैं, उनको मुश्किल नहीं लगता है। जो लोग आर्ट के भी हैं और जिनका ग्रामर हिंदी और अंग्रेजी का ठीक ठाक है, जिनको हिंदी और अंग्रेजी का ठीक ठाक ज्ञान है, तो उनके लिए भी सी सेट क्वालिफाई करना कोई मुश्किल काम नहीं होता है। आपकी जो मेरिट है वो बनेगी पहले पेपर से, तो पहला पेपर आपके लिए काफ़ी अहम हो जाता है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि मैंने आपको बताया था कि मुख्य परीक्षा में आपको जो है कुल मिला के आठ पेपर क्लियर करने पड़ते हैं और syllabus यहाँ पर दिया गया है। अगर हम बात करें यहाँ पर निबंध के बारे में, तो जो निबंध हैं वो आप हिंदी, अंग्रेजी या उर्दू में लिख सकते हैं। मतलब बाकी पेपर आप किसी भी मीडियम में लिखिए, लेकिन निबंध आप हिंदी, अंग्रेजी या उर्दू जिसमें भी आप सिद्धहस्त लिख सकते हैं। कम से कम एक निबंध सात सौ शब्दों में होना चाहिए, एक निबंध पचास अंक का होता है, तीन निबंध होते हैं। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि खंड क, खंड ख, खंड ख, ग से जो कि तीन तीन टॉपिक आपको यहाँ पर दिए गए हैं, तीनों टॉपिक आपको टच करने होंगे। मतलब खंड क में से तीन टॉपिक हैं, इसमें से कोई एक टॉपिक पर निबंध, खंड ख में से कोई एक टॉपिक, खंड ग में से कोई एक टॉपिक आपको सेलेक्ट करना होता है। इसके बाद मामला बनता है सामान्य अध्ययन का, जो कि आपके सामने है। तो सामान्य अध्ययन का जो syllabus है उसको आप लोग पढ़ते रहिए। आने वाले समय में मैं इसके बारे में भी आपको विस्तार में हर बात बताता रहूँगा। अगर आप तैयारी कर रहे हैं यूपी पीसीएस की, तो फिर आर ओ आर ओ, खंड शिक्षा अधिकारी वगैरह की तैयारी अपने आप हो जाती है। syllabus के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको जो है किन किन विषयों का चुनाव करना पड़ेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये, और आज आप लोग देख लीजिए कि इनमें से कौन सा विषय आप चुनेंगे। अगर आपको चुनना हो कि मुख्य परीक्षा में, तो आप इसमें से कौन सा विषय चुनेंगे ये आज आप लोग बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, ठीक है।
तो आप देख लीजिए यहाँ पर सबसे पहले वैकल्पिक विषय में कृषि है और प्राणी विज्ञान है, रसायन विज्ञान है, भौतिक विज्ञान है, गणित, भूगोल। अभी बताने वाला हूँ कि सबसे ज़्यादा विषय मतलब सबसे ज़्यादा फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, कौन सा विषय लेकर सबसे ज़्यादा लोग बैठते हैं। तो गणित हो गया, भूगोल हो गया, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र, भूविज्ञान, मनोविज्ञान, वनस्पति विज्ञान, विधि। जो भी जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा लग रहा होगा वो आपके दिमाग में तुरंत ही पहुंच जाएगा कि यही विषय लेना है। तो जो भी विषय आपके दिमाग में आ रहा है तुरंत नीचे कमेंट कर दीजिएगा। पशुपालन और विधि, पशु चिकित्सा विज्ञान, सांख्यिकी, प्रबंधन, राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध। देखो ये जो टॉपिक है सत्रहवां और उन्नीसवां अट्ठाईसवां लोक प्रशासन, ये लगभग मिलता जुलता है। इतिहास है, नृविज्ञान है, नृविज्ञान और समाजशास्त्र भी आपस में काफ़ी मैच होता है। इसके अलावा सिविल अभियांत्रिकी है, यांत्रिक अभियांत्रिकी है, ये सब ये ये जो विषय होते हैं इसको बीटेक वाले अक्सर लेते हैं। अंग्रेजी, उर्दू और हिंदी का साहित्य है, इसमें से कोई भी एक विषय के रूप में आप चुन सकते हैं। संस्कृत भी इसमें शामिल है। चिकित्सा विज्ञान है, वाणिज्य और लेखांकन है। तो कौन सा विषय आपके लिए आसान लग रहा है आप कमेंट करके बताइए, आप बताइएगा ज़रूर। और देखो यहाँ पर जो व्यक्तित्व परीक्षा होती है, मौखिक परीक्षा, वो सौ अंकों की होती है, इसके बारे में किसी दिन अलग से चर्चा कर लेंगे। तो ये पूरा का पूरा syllabus है। डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और लग जाइए तैयारी में, बिल्कुल हौसला रखिए, सफलता उन्हीं को मिलती है जिनके पास हौसला होता है। हौसला बनाए रखिए, तैयारी में अभी से लगिए। प्रतिदिन मैं आप लोगों को जो प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवा रहा हूँ, करंट अफेयर का वीडियो आता है मॉर्निंग में छः बजे, उसको आप लोग देखा करिए सिक्स ए एम पर। और दोपहर में एक प्रैक्टिस सेट आपको मैं अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो अल्टरनेट मिलेगा आपको। जो कल मिला था आपको सेट, पहला सेट वो बी ई ओ के लिए था। इसी प्रकार से हालांकि सारे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, B E O, R O, R O और पी सी एस के लिए जो प्रैक्टिस सेट है वो लगातार आपको मिलते रहेंगे। तो इसमें से आप तैयारी लगातार करते रहिए, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। और याद रखिए कि हौसलों से ही उड़ान होती है, शरीर में ताकत नहीं, आपके विचार आपको शक्तिशाली बनाते हैं। तो अपने विचारों में मलिनता बिल्कुल मत आने दीजिए, आने वाला समय आपका है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो में आपसे विदा लेता हूँ। शीघ्र मिलेंगे आपसे पुनः एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हैप्पी दिवाली, दीपावली की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं।